हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है और आज हम बनाएंगे दिवाली स्पेशल सिर्फ दो चीज़ों से कम खर्चे में बाजार में मिलने वाली हज़ार रुपए किलो मिठाई, वो भी हलवाई स्टाइल। तो चलिए इसकी फटाफट से रेसिपी देख लेते हैं। इसके लिए यहाँ मैंने कप या ग्राम से बोला जाए तो यहाँ मैंने डेढ़ सौ ग्राम काजू को एक से दो घंटे के लिए पानी में सोख होने के लिए रख दिया था और आप देख सकते हैं काजू हमारे पानी में बहुत अच्छी तरीके से फूल गए हैं। और अब हम एक इस तरीके का स्टैनर या छन्नी लेंगे और इसके ऊपर सारे काजू को एक एक करके हम इस तरीके से पानी में से छान लेंगे या निकाल लेंगे, जिससे इसका एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा। और काजू को हम इस तरीके से निकाल करके इसे 10 मिनट के लिए हम साइड में रखेंगे, जिससे इसका सारा एक्स्ट्रा पानी निकल जाएगा। और आप देख सकते हैं काजू हमारे बहुत अच्छे से फूल गए हैं। और अब हम एक पैन या कढ़ाई लेंगे और इसमें सारे काजू डालेंगे। और अब यहाँ मैं एक बड़ी चम्मच चीनी ली हूँ और अब हम इस चीनी को काजू में डालेंगे। काजू में डालकर चीनी को काजू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ काजू को चीनी में यहाँ मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब हम एक मिक्सर या ग्राइंडिंग जार लेंगे। यहाँ मैंने छोटे वाले जार का यूज़ किया है और जार में यहाँ मैंने काजू सारे डाल दिए हैं। और आप भी इस तरीके से ही बिल्कुल साफ और क्लीन काजू लें। और अब हम इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने जार में चार से पाँच चम्मच पानी डालकर काजू को बहुत अच्छी तरीके से बारीक ग्राइंड कर लिया है। और आप देख सकते हैं काजू हमारे बहुत अच्छे से ग्राइंड हो गए हैं और इसका बहुत ही हल्का दरदरापन बिल्कुल बना हुआ है। हमें इसे इतना ही ग्राइंड करना है। अब हम आगे का प्रोसेस के लिए एक पैन लेंगे, गैस ऑन करेंगे और पैन को अच्छे से गर्म होने देंगे। और अब हम पैन में काजू का पेस्ट डालेंगे और इस टाइम पे गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे, जिससे काजू का पेस्ट बिल्कुल भी जलेगा नहीं और ये बिल्कुल ही धीमे धीमे और अच्छे से पकेगा। और हम इस तरीके से स्पैचुला से इसे कंटिन्यू चलाते रहेंगे, जिससे ये बिल्कुल भी पैन में नहीं लगेगा। और आप देख सकते हैं इसे पकाते हुए दो मिनट हो गए हैं। और अब हम इसमें एक और बड़ा चम्मच चीनी डालेंगे। चीनी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप तीन से चार बड़े चम्मच भी चीनी इसमें ऐड कर सकते हैं। और चीनी डालकर हम इसे इस तरीके से कंटिन्यू चलाते हुए पकाएंगे, जिससे पैन में ये लगेगा नहीं और बहुत ही जल्दी और अच्छी तरीके से कुक होगा। और आप देख सकते हैं इसे पकाते हुए चीनी के साथ लगभग दो मिनट हो गए हैं और ये बहुत ही अच्छे तरीके से चीनी भी इसमें मेल्ट हो गई है।
और काजू का पेस्ट हमारा बहुत ही अच्छे से पक गया है और आप देख सकते हैं धीरे धीरे ये पैन भी छोड़ रहा है। यहाँ मैंने इसमें बिल्कुल भी घी का यूज़ नहीं किया है। आप जो काजू के पेस्ट में शाइन या चिकनाहट देख रहे हैं, ये काजू का खुद का ऑयल है जो इस तरीके से अगर आप पकाएंगे तो वो खुद रिलीज़ करता है। और आप देख सकते हैं यहाँ मैं इसे कंटिन्यू इस तरीके से चला के पका रही हूँ और ये इजीली पैन को छोड़ रहा है। जैसे जैसे ये पक रहा है काजू अपना घी रिलीज़ कर रहा है, तो हम इसे इस तरीके से कंटिन्यू चलाते रहेंगे, जिससे इसमें ना मिल्क पाउडर डालना पड़ेगा आपको। सिर्फ दो इंग्रेडिएंट से ये बहुत ही बढ़िया और स्वादिष्ट मिठाई बनके हमारा तैयार हो जाएगा। और आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से पक गया है और ये बिल्कुल ही पैन को छोड़ रहा है। और इस टाइम पे गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब हम इसे ठंडा होने देंगे। और अब हम एक बटर पेपर लेंगे। अगर आपके पास बटर पेपर ना हो तो आप कोई भी प्लास्टिक सीट ले सकते हैं। और यहाँ मैंने इसे एक कटोरी में निकाल लिया था, जिससे हमारा काजू का बैटर या डो इजीली और जल्दी ठंडा होगा। और अब हम इसे हाथ से चेक करेंगे और आप देख सकते हैं ये बिल्कुल परफेक्ट सेट हो गया है मिठाई बनाने के लिए। और अब हम कटोरी से इसे बटर पेपर पे निकाल लेंगे और आप देख सकते हैं मैंने इसे निकाल लिया है। और अब हम इसमें बहुत ही थोड़ा या एक चौथाई चम्मच घी डालेंगे, जिससे इसका स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाएगा। और अब हम इसे इस तरीके से बटर पेपर से दबाते हुए मसल लेंगे या चिकना कर लेंगे, जिससे हमारा रेसिपी या मिठाई बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। और आप देख सकते हैं यहाँ मैं इसे बटर पेपर से अच्छे से चिकना कर ले रही हूँ। ये प्रोसेस हमें लगभग एक मिनट करना है, जिससे इससे इनमें एक भी लम्स नहीं रहेगी। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने इसे अच्छे से चिकना कर लिया है या गूँथ लिया है। और अब हम इसे हल्के हाथों से दबाते हुए रोल कर लेंगे और एक जगह इकट्ठा कर लेंगे। और अब हम बटर पेपर को इस तरीके से फोल्ड करेंगे और दूसरे किनारे को भी हम इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। और आप जिस शेप में बनाना चाहते हैं उस शेप में इस तरीके से बटर पेपर को फोल्ड कर सकते हैं। और यहाँ मैं इसे स्क्वायर शेप दे रही हूँ और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने बटर पेपर को अच्छे से स्क्वायर शेप में पैक कर लिया है। और अब हम काजू के पेस्ट को बेलन से अच्छे से दबाते हुए या प्रेस करते हुए स्क्वायर शेप में अच्छे से बेल लेंगे। और ये देखिए यहाँ मैंने इसे इक्वली बेलन से अच्छी तरीके से बेल लिया है। आप इस तरीके से बेलेंगे तो आपके मिठाई में ज़्यादा वेस्टेज नहीं होगा। और आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से बेल लिया है और अब हम बटर पेपर को अच्छे से खोल लेंगे। और ये देखिए हमारा बिल्कुल परफेक्ट स्क्वायर शेप में काजू के डो को बेल लिया है। और आप देख सकते हैं काजू का डो बहुत ही अच्छे तरीके से हमारा सेट हो गया है। और हम चाकू या नाइफ से इसके साइड को और अच्छे से प्रेस कर लेंगे, जिससे ये और अच्छा शेप इसका सेट हो जाएगा। और अगर आपको लगे कि ये इक्वल नहीं है तो आप चाकू से इस तरीके से प्रेस करेंगे तो ये बहुत ही परफेक्ट हमारा सेट हो जाएगा। और अब हम इसके ऊपर चांदी का वर्क लगाएंगे। चांदी का वर्क लगाना ऑप्शनल है, यहाँ मेरे पास था तो मैं इसे लगा दे रही हूँ, जिससे इसका लुक बिल्कुल ही शॉप या हलवाई जैसा आएगा। और आप देख सकते हैं यहाँ मैंने दूसरा वर्क भी लगा दिया है। और अब हम इसके का पेपर को रिमूव कर लेंगे और इसे एक से दो मिनट के लिए और अच्छे से ठंडा होने देंगे। और आप देख सकते हैं हमारा काजू का डो अच्छे से ठंडा हो गया है। और अब हम इसे चाकू या नाइफ से बिल्कुल परफेक्ट शेप में कट कर लेंगे। और आप देख सकते हैं यहाँ मैं इसे अच्छे से लंबे लंबे शेप में कट कर ले रही हूँ। और अब हम इसे दूसरे एंगल से नाइफ या चाकू से ही हम कट कर लेंगे। और आप देख सकते हैं हम यहाँ पे इसे अच्छे से कट करेंगे, जिसका इसका बिल्कुल परफेक्ट शेप आएगा। और अब आप देख सकते हैं हमारा kaju barfi या kaju katli बनके तैयार हो गया है। तो इस तरीके से अगर आप kaju katli बनाएंगे तो इसका स्वाद और फ्लेवर बिल्कुल ही बाजार जैसा आएगा। तो आप घर पे इस तरीके से छोटे-छोटे kaju katli भी बना सकते हैं। आप दिवाली पे बच्चों हो या बड़ों सभी को इस तरीके से बना के सर्व करेंगे तो किसी को पता ही नहीं चलेगा कि इसे आपने घर पे बनाया है। और अगर आपको मेरी video और रेसिपी अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो मेरे video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।
Thanks for watching.